आई साल सीजन एट का मैच नमर अठरा हो चुका है खताम मैच हो रहा था बैंगलोरी एफसी वर्षेद मुंबाई सीटी एफसी इस मैच पे मुंबाई सीटी एफसी ने तीन गोल लगा कर जीत ले आ है दूसी तरह बैंगलोरी एफसी जबाम में स्रिफ एक ही गोल लगाया थ मुंब अच्टी एपसी के नाम तीन पॉइंट गया है बैंगलोडी एपसी का एक और डिसपॉंटिंग पाफुमेंस चली इस मैच के हम लोग रिव्यू कर लेते हैं यहापर मैं आपको इस मैच रिडेटेड साड़ा डिटेल्स बताने बाला हूं कौन से ले ने अच्छा क्य आप क्या है मैच स्टोडी क्या रहा है मैच स्टाट क्या रहा है इस सब कुछ बताऊंगा तो आपको अगर जानना है तो इस वीडियो कहां तक जरू देखते रहना तो सबसे पहला आगा दोनों टीमों की प्लिंगल फन देखा जाए तो मैं आपको प्लीवी वीडियो में इस तरीके से बताए था कुछ इस तरीके का ही नजर आया है ज्यादा कुछ चेंजेस यहां पर नहीं था बैंगले डिफसी में गुर्पी सिंग संदू मौजुद था उसके बाद परतिक चोधरी ऐलन कोस्टा असी करूनियन नावरेम बुरोनो जैस राने सूरेस प्रिंस इबारा उसके बाद सुनिज सित्री और क्लिटन सिल्वा इसके बाद अगर मुंबवाई सिटी एफसी के देखा जाए तो यहां पर भाई आज एक गोल की पर मुहमद नावाजी था उसके बाद राहूल बेके अमेरा नावादे मतड़ा फॉल मंदरा उदेश साई कैसी नो गब्रेल उसके बाद हमें जाहू अपूया विक्रम पताब उसके बाद इगोर अंगोलो और विपिन सिंग एकदम हंड़ेट परसंड करेक्ट मैंने आपको जीस तरी के से बताया था उस तरी के का ही आपको नजर आया है इनका पिलिंग 11 तो पहला हाफ सुरू होती ही पर मिला था लेकिन भाई ओचांस भूना नहीं पाया लेकिन उसके कुछी देर बाद भाई यहांपर एक बहुत ही बरकलती हो गया था ऐलन कोस्टा से किए कि उनके हैंड़ बॉल हो गया था अपने बॉक्स के अंदर उनने हैंड़ बॉल कर दिया था मतुद फॉल ने उस बॉल को साइद हेट देकर देकर मारा था लेकिन हैंड बॉल यहाँ पर हो गया जिसके चलते पैनल्टी कॉंसिट कर बैटा बैटा बैंगलोड इफसी और इगुर अंगोले ने उस पैनल्टी को भून दिया भाई पैनल्टी को यहां पा ले लिया और एक जिरो से बरात का मिला था वो भी बहुत ही अच्छी तरीके से बॉल को कंट्रोल कर रहा था उसके बाद हम बात करेंगे भाई नेक्ट जो गोल आया उसके बारे में जो की 20 मिनित पर आया एक फिरीकिक कॉंसिडर कर बैठा यहां पर मुंबाई सिटी एफसी अपने बॉक्स के ठीक बाहर और उसको रहते ग़िंद लिंटाण स्वा और तंस इल्वा वाई फिरीकिक से ही टॉप कॉर्becue पर बाल को घुषा दिया और यहां पर स्कूर लाएन ब्वान्न हो गया था यहां पर भॉए बैंगलोड येप्सी एकुलाइस दाग दिया था लग रहा था क्योंकि अजो भा और आपने इंजरी के चलते बाहर चला गया था 28 मिनिट खेल कर है उनके जगह एडमूंड को अंदर डाला गया उसके बाद से वाई जो कॉमेंडिशन पुले हमें दिखाई दे रहा था जो पेस दिखाई दे रहा था बैंगलोड इपसी में ओ कहीं नहीं घट गया था जिसके करते चलते हैं यहां पर मुंबड शीटी एपसी को दूसरी तरफ मौका मिल रहा था मुंबड शीटी एपसी लागातर कोसिस कर रहा था यहां पर के उनको एक गोल मिल जाए और उनने भाई लागातर ट्राइक क्या है दूसरी तरफ बैंगलोड इपसी कहीं कहीं बिखरत इबरा के जाने के बाद तो पहले हाफ में भाई कुछ इस तरीगे का ही गोल स्कोल हमें देखने को मिला था वान नुर स्कोल लाइन था लेकिन जब सेकर अप स्टार्ट हुआ भाई सेकर हमें विक्रम पतब को बाहर किया गया और डेनियर अंदर आया था और उसके बाद मुं कुमिनेशन फिले बहुत ही अच्छा हमें नजार आया था खास करके भाई अपुया क्या बॉल डिस्टिब्यूट कर रहा था भाई उन्होंने मुंबाई स्टी एप सी के मिट्फिल को भाई बहुत अच्छी तरीगे से कंट्रोल किया है एक लिंक आप जो होना चाहिए गोल आ गया था साइद एक फ्रीकिक था वहीं सही भाई मटड़ा फॉल अपना हेट देकर फिर से एक और गोल लगा दिया एज डिफेंडर सबसे ज्यादा गोल लगने वाला खिलाडी बन चुका है और सबसे ज्यादा हेड देकर गोल लगने वाला खिलाडी भाई मटड़ लेने जाता है और मट्रोट फॉल का हेड वहाँ पर आ जाता है और गोल लगा देता है इन दोनों का भाई जोड़ी बहुत ही तग्रा रहता है सिर्पीसेस में और यहां पर मुंबज सी टी एपसी दो गोल लगा कर बरहत ले लिया था स्कोल लाइन और वान टू था मुंबज सी अपना गेम खिल रहा तो इधार रहेगा उसके बाद ब्राजिल का एक खिलारी बाहर गया दूसरा खिले अंदर आया कैसी नहीं होगे जागे बाई इगोर करणा को डाला गया सुपर साब सुपर साब था भाई यह अपना काम क्या है चलिए मैं आपको आगे बताता हूं तो यह चेंज था भाई बहुत थी वाइटल चेंज मुंबची टीम के लिए और भाई तगला तो लग रहा था मैं आपको बताया था के सेकर हाप मुंबची टीम लग रहा था फास्ट हाप के तुलना में और इगोर अंगुलो भी भाई बहुत ही अच्छा काम क्या है उन् दिल्साति आधो मुझे लग रहे कि यहाँ पर सुने चित्री को मुझे लग रहा है कि यहाँ पर सुने शिर्वा भाई व्याजब करता ठाखी परांटी Jaис है की पेहली वीवे 와서 सुने शित्री Сित्री एक फनल टीम oczywiście कर चुका है और मैंस कर चुका और और वहाँ पर भाई ओ गोल लगा पाता है तो कही न हमदने मैं घर अगे discipline तो बहुत त людей कर दिया है अज हुनसे आपको लेना नहीं चाहिए था दूसरे पोस्ट पर या दूसरी तरफ गोल के पर को भेज कर आपको सॉट लेना चाहिता लेकिन यहां पर कोई भी ट्रिक नहीं था उन्होंने सीधा सिधा स्ट्रॉंग सॉट लिया जिसके चलते भाई महमधिनावाज ने अच्छी तरफ इसको कल्कूलिशन किया और बॉल को सेब कर या परनाटी को सेब कर लिया महमधिनावाज का भी यहां पर तारिफ करना परेगा कि उन्होंने अच्छा पर्मिस क्या है उसके बाद भाई कुछ चेंजेस हमें देखने को मिला है बैंगलोडी FC के तरफ से नेक्स्ट उसके बाद हम लोग आगा देखेंगे तो रॉलिंग इसके चलते 85 मिनिट पर बैंगलोडी FC के बॉक्स पर बहुत ज्यादा हल चल हुआ था पर इगोर अंगलो ने हेट देकर बॉल को घुसाने की कोशिस किया था लेकिन पोस्ट में जाकर बॉल लगकर भार आ गया था और सेकंड चांस बना भाई यहां पर इगोर काट जगे गुर्की रत को भाई यहां पर भेजा गया था विपिंज सिंग भी बाहर हो था उनके जगे ब्रैंडन इनमन आया था सुनिशित्तिरी विद्धर सगोर आया था सुनिशित्री के जागे और भी बहुत सार चेंजेस हमें देखने को मिला यहां पर लगा था लेकिन स् स्टैट्स देख ले दे तो स्टैट्स को अगर देखा जाए तो अब को लगभाग 5050 नजर आएगा बैंगलोरी एपसी का बाल पुजेशन 47 परसंट था और 53 परसंट था मुंबाइशी की बात करें तो यहां पर थोड़ा ज्यादा था मुंबाइशी का 71 परसंट और 62 परस हम देखने को मिला है मुंबाइशन 7 फी घोल और दूसी दर बैंगेल की अफकी चार हाए कि उन्हों न मिसकिया को चान्से उसके बाद आगर स्की बात किया जाए टॉट की बात कै पहले हाप में उनके उपर भाई 10-20 फाउल पहले हाप में तो 26 फाउल उन्हें क्या है इसके इलावा इंट्रसेप्शन उसके बाद क्रोसेस ज्यादा था यहां पर बैंगलोड इपसी कब लोग देख सकते हो मुबशीर इपसी कम था लेकिन उनको गोल मिला है और इसके बाद कुछ खिलारी का नाम किया जाए तो बैंगलोड इपसी के तरफ से बहुत ज्यादा अच्छा करना चाहिए था इसके इलावा भाई बैक लाइन पर उतना अच्छा हमें कॉम्बिनिशन देखने को नहीं मिला है एलन कोस्टा का बहुत सरा गलती हुआ है पतिक चोधरी एस भी भाई बहुत ही बड़ा-बड़ा गलती कर रहा था बॉल को कंट्रोल करने ही पा रहा था जब भाई ओकांटर अटेक मारते बॉक्स के अंदर आ रहा था मुंबची टीप सी तुहां पर आच्छा क्लियरेंस करना चाहिए था लेकिन इस तरह के कुछ हमें हि अच्छा खेला है जैस राने का पहुंज आज ठीक था कि था किल्टन सिल्वा भाई टॉप खिलार था इस मैच का कोई भाई दोस्त नहीं है उनको सब्लाइन ही मिल रहा है तो किस तरगे से फिनिस करेगा तो मिट फिल्म में बहुत ज्यादा आप काम करना पड़ेगा लेक एक नंबर खिलारी उन्होंने पेनल्टी सेब किया है इसके लब मटड़ा फॉल राहूल बेके रहमे रनावादे मंदा हुदेशाई बैक लाइन पर ये बैक चार फूर भाई बहुत ही डगरप अफमेंस डाला था उसके बाद अगर मीट फिल्की में बात कर तो भाई अप बहुत ही अच्छा पाफमेंच था विक्रम पतब सिंग ने भी अच्छा कि आये पहले हाप में उनका जो स्पेशलिटी स्पीड उस्पीड उन्होंने पहले हाप में दिखा यह द एक दापता भाई बहुत इची तरिकी सुनों स्पीड पकर रहा था बाल को ले जा रहा था इस मैंच के पर कमेंट करके मुझे जरूर बताईए फिलाल के इस वीडियो को इन्ट कर रहा हूं आपको बहुत बहुत सुक्रिया टाइम ने कलके इस वीडियो को देखने के लिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरू कर दिजे अपने दोस्तों से पॉटिन चीडियो के बारे में बताई चले और अब नवी देख चनल को सब्सक्राइब करने के बाद और नोटिफिकेस्टन आउन कर दीजिए तक आपको फटाफार नोटिफिकेस्टन मिल जाए जब भी मैं भी डाबलोड करूं